हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar education clinic. पिछले कुछ समय से लगातार clinic में भी देख रहे हैं और लोग सोशल मीडिया पे भी पूछ रहे हैं। आ, बहुत ज़्यादा खांसी है लोगों को, SORE throat है, गले में खराश बनी रहती है, दर्द रहता है और इरिटेटिंग कफ होता है। कई बार देखा जाता है कि लोगों को बहुत ज़्यादा कफिंग होती है जिससे वोमिट भी हो जाता है और बॉडी पूरी तरह से खिंच जाती है, पेट दर्द हो जाता है, रिब्स में पेन आ जाता है, क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रही है। तो आज हम बात करेंगे कि SORE throat, गले की जो खांसी है, गले से जो खराश आती है और जो आ, कई बारी लोगों को बुखार होने के बाद viral टाइफाइड, नमूनिया या फिर मलेरिया या viral Fever के बाद ये प्रॉब्लम्स रह जाती है और काफ़ी इरिटेटिंग रहती है। तो बहुत सारे लोगों को इवन यू आर टी आई होता है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस, जिसमें आपको जुकाम, नज़ला, खांसी, लेरेंजाइटिस, pharyngitis, ओटाइटिस मीडिया, ये सब चीज़ें होती हैं। तो कई बार देखा ही जाता है कि लोग ट्रीटमेंट लेते हैं, उससे तीन या पाँच दिन में वो Fever चला जाता है और जो प्रॉब्लम है वो भी काफ़ी कम हो जाती है, लेकिन खांसी रह जाती है। और SORE throat आज एक बहुत बड़ी समस्या है। हर चौथा इंसान SORE throat से परेशान है, वो खांस रहा है, तो काफ़ी कुछ प्रॉब्लम हो रही है। तो इस पे हम क्लियरली बात करेंगे, आपको एक क्लियर कट कॉन्सेप्ट देंगे, चीज़ों को समझाएंगे। तो video को आप देखिए, जुड़िए, प्लस फ्रेंड के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आपकी तरफ से ये मोटिवेशन हमारे लिए होगा और ये मोटिवेशन हमें काफ़ी मदद करता है अच्छा काम करने के लिए। तो सिम्टम्स में आ, कई बार देखा ही जाता है कि थ्रॉट खराश रहती है, दर्द होता है, आपको खांसी आती है और जब आप कोई चीज़ स्वेलो करते हैं, निगलते हैं तो आपको दर्द होता है और इचिंग होती है और काफ़ी इरिटेटिंग रहता है पूरा थ्रॉट विद अ कफ। तो ये सिम्टम्स होते हैं जनरली। कॉजेज़ में सेम है कि viral हो सकता है, बैक्टीरियल हो सकता है, फंगल हो सकता है या नॉन इन्फेक्टेड एलर्जिक हो सकता है, या फिर पेट के कारण, यानी बहुत ज़्यादा आपको एसिड बन रहा है, बहुत सारी ज़्यादा गर्म चीज़ें आपने ले ली, तब भी कई बार इरिटेटिंग कफ आपको दिखाई देता है। जिस तरीके से covid का बैक्टीरिया है, उस कैटेगरी के देर आर थ्री फोर बैक्टीरिया जिसकी वजह से अभी ये प्रॉब्लम्स आ रही है आपको, या फिर ये सीजनल भी होता है और धूल धुआं के कारण भी कई बार होता है। कुछ ट्रिगर फैक्टर होते हैं इसके कि यदि आपको डायबिटीज़ है या आपको ब्लड प्रेशर है या फिर आपको पेट की कोई बीमारी है या आपको बहुत ज़्यादा गैस बनती है या आपको कॉन्स्टिपेशन रहता है या ब्लोटिंग होती है, तो फिर आपको ये इरिटेटिंग कफ ज़्यादा परेशान करेगा और कई बार ये दो से तीन हफ्ते भी रह जाता है, इवन चार हफ्ते तक भी देखा जाता है। तो इसको आखिर नेचुरली कैसे ट्रीट कर सकते हैं? सबसे पहले तो ये है कि आप अपनी खाने से खट्टा, तला भुना और मीठा निकाल दीजिए। बहुत ज़्यादा मीठा आप ना खाएं। यदि आप मीठा खाते हैं तो गुड़ शक्कर खा सकते हैं, या फिर आप नेचुरल हनी लें, लेकिन स-, मतलब चीनी और चीनी से बने जो चीज़ें हैं आप उनको अवॉइड करें। नेक्स्ट लेवल है कि आप गार्गिल करें। आ, तीन बार आ, गर्म पानी में नमक डाल के आप गार्गिल करें और थोड़ा-थोड़ा लगभग hundred M L salt water sip करके आप आ, तीन बार पिएं और थ्रॉट को बाहर से थोड़ा सा आप सेक भी सकते हैं, तो उससे भी आपको काफ़ी राहत मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि नेचुरल ट्रीटमेंट क्या हो सकता है। नेचुरल ट्रीटमेंट में आप आ, सबसे ज़्यादा जो आपको मदद करेगा आ, वो है आपका जिंजर। आ, जिंजर की आप चाय पी सकते हैं, या फिर जिंजर यानी सौंठ का जो पाउडर आता है उसको शहद में मिला के आप चाट के खा सकते हैं दो से तीन बार, और उसके बाद गर्म पानी या हल्का गर्म दूध पी सकते हैं, तो ये आपको काफ़ी मदद करेगा। उसके बाद ये आता है कि यदि गले में दर्द बना रहता है, आपको इरिटेशन रहती है, Fever है साथ में और आपको सटकने में काफ़ी दिक्कत होती है, तो फिर आपको ये नॉर्मल जो आप होम ट्रीटमेंट कर रहे हैं इसके साथ साथ आपको डॉक्टर को अप्रोच करना चाहिए, क्योंकि कई बार ये देखा जाता है कि कुछ अंडरलाइन इन्फेक्शंस होते हैं और आपको कुछ एंटीबायोटिक की और एंटी एलर्जिक medicine की सपोर्ट की ज़रूरत पड़ सकती है। बट थ्री टू फाइव डेज़ में आप ठीक हो जाएंगे। लेकिन आपके लेवल पे जो चीज़ें करनी है वो आप लगभग दो से ढाई लीटर पानी पिएँ, हल्का गर्म पानी, आ, सूप पिएँ, जिंजर सूप हो तो बहुत बेटर है। प्लस आप तीन बार गार्गिल करें और तीन बार सॉल्ट वाटर सिप करके हंड्रेड हंड्रेड एम एल पिएँ। प्लस सौंठ और शहद को मिला के तीन बार आप ले सकते हैं, मतलब शहद और सौंठ आधा चम्मच हो, उससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। तीन बार उसको चाट के आप खा सकते हैं, या आप अंदर गर्म पानी के साथ या गर्म दूध के साथ उसको स्वेलो कर सकते हैं, तो ये आपको काफ़ी मदद करेगा। सौंठ से और शहद से आपके थ्रोट की इरिटेशन कम हो जाती है, इन्फ्लामेशन कम हो जाती है, और वो सॉल्ट जो होता है वो आपके म्यूकस को मेल्ट कर देता है। तो थ्री टू फाइव डेज़ का ये मैनेजमेंट होता है और थ्री डेज़ में मोस्ट ऑफ द केसेस में देखा जाता है कि लोग ठीक हो जाते हैं। ज़्यादा परेशान होने की या पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपको यदि Fever रहता है और Fever भी हाई ग्रेड Fever रहता है, प्लस आपका म्यूकस का कलर चेंज हो रहा है, प्लस आपका जो कफ है उसके साथ साथ आपको और दूसरे एसोसिएटेड सिम्टम्स डेवलप हो रहे हैं, तो फिर आपको एक बार डॉक्टर को विजिट करना चाहिए। तो फिर आपको एंटीबायोटिक और एंटी एलर्जिक और कुछ म्यूकोलाइटिक एजेंट देने होंगे डॉक्टर को, उसके बाद आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। Thank you very much and take care yourself.